AMITAV GHOSH के बारे में बात करते हैं, अर्ली life एंड एजुकेशन। और देखिए फॉर्मेट थोड़ा सा ऐसा ही अपने ब्रेन में भी बना के रखिए कि एक राइटर से क्या पूछा जा सकता है। उनका बर्थ ईयर पूछा जा सकता है 1956, 1956 इन कैलकाटा। और मैं एक चीज और बनाऊंगा आप लोगों के लिए कि शॉर्ट ट्रिक आप लोगों के लिए बना दूंगा, जिससे कि आपको सारे राइटर्स के जो ईयर्स होंगे वो याद हो जाएंगे एक ही बार में। तो Calcutta, now Kolkata in India, spend childhood in Bangladesh and Sri Lanka due to father's diplomatic postings. So उन्होंने अपना जो चाइल्डहुड था वो बांग्लादेश और श्रीलंका में भी बिताया है। एजुकेटेड एट दिल्ली university, उन्होंने दिल्ली university पे पढ़ा था। अब ये कुछ बहुत ही मतलब हम कहें कि क्योंकि ये तो मुझे ऐड करना ही था, लेकिन आपको बस आइडिया होना चाहिए, बाकी इससे क्वेश्चन मुझे नहीं लगता बनेगा। लिटरेरी career के बारे में बात करते हैं तो डेब्यू नॉवल जो है उनका, तो डेब्यू नॉवल से क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। The circle of reason published in 1986। अब देखिए, अब यहाँ पे कोरिलेशन मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था, अगर आपने पहले से मेरी वीडियोस देखते हैं तो आप लोगों को मैंने बताया था कोरिलेशन बड़ा आ, अच्छी चीज है याद करने के लिए। देखिए 56 86 दो चीजें हो गई, 56 86 किससे रिलेटेड है, AMITAV GHOSH से रिलेटेड है। तो अगर आप थोड़ा सा याद रखेंगे, कोरिलेशन करेंगे तो आप लोगों को चीजें जल्दी याद हो जाएंगी। देखिए 86 में उनका पहला आया था, 56 में पैदा हुआ है आदमी, और डेब्यू नॉवल कब है उनकी, 86 में, तो ठीक कितने साल हो रहे हैं, थर्टी, थर्टी ईयर्स समथिंग, ठीक है। इबिस ट्रायलॉजी जो आई थी उनकी 2008, 2015, एक्सप्लोर्स ओपियम वॉर, यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को, ठीक है, इसको आप लोग लिख लीजिए। तो ये की पॉइंट्स है आप लोगों के, the circle of reason, opium wars, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे आपका। Colonial history of Asia, known for themes of history, culture, migration and environmental issues, themes and style के बारे में बात करते हैं। Detailed description, rich language and meticulous research characterizes his uh, writings, explores complex historical and cultural narratives. Uh, this is not too important, but here notable works, यहाँ पे उनके कुछ works है, वैसे 15 works मैं ऑलरेडी नीचे दे चुका हूँ, बट कुछ नोटेबल वर्क्स जो हैं उनको हम उन्हें ऊपर रख लिया। शैडो लाइंस 88, देखिए एक और कोरिलेशन बताता हूँ, 1988 आप अगर इसको याद रखना चाहते हैं तो याद रख सकते हैं, ये मेरा, मैं जब पैदा हुआ था वो ईयर है, तो मुझे ऐसा लगता है काफ़ी लोग इस ईयर में पैदा हुए हों और नहीं हुए हों तो आप लोग याद रख सकते हैं कि जो शैडो लाइंस थे वो 1988 है, ठीक है। द ग्लास पैलेस 2000 में हुआ था, the hungry tide 2004 are some of his other novels. Non-fiction works includes In an Antique Land 1992 and The Great Derangement, Climate Change and the Unthinkable 2016 में ये आया था।
Awards and recognition की बात करें तो साहित्य अकादमी इन्हें मिला था, पद्मश्री इन्हें मिला है और ज्ञानपीठ अवार्ड भी इन्हें मिला हुआ है। तो जो मैंने आप लोगों को एक शॉर्ट फाइल आज ही ग्रुप में वैसे तो पहले दे दी थी, लेकिन आज फिर से मैंने शेयर की है, उसमें साहित्य अकादमी से रिलेटेड क्या है सारी लिस्ट आप लोगों को मिल जाएगी, नोबेल प्राइज से रिलेटेड आपको लोगों को मिल जाएगी। तो इस तरह की जो लिस्ट है उस ग्रुप में, उस पीडीएफ में, उसको कर लीजिए। क्यों कर लीजिए? क्योंकि वो आपका जो गैप बन जाता है ना बीच बीच में लिटरेचर का, जैसे हम history ऑफ english लिटरेचर कर दिया, हमने राइटर्स कर दिए हैं, कुछ टर्म्स कर लिए, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे गैप्स छूट जाते हैं। उन गैप्स को अगर आप करेंगे तो आ, उन पीडीएफ्स को अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली वो आप लोगों के लिए इजी हो जाएगा गैप फिल करना लिटरेचर में। मीन्स जो जो चीज़ें रह जाती हैं वो चीज़ें उससे फिल हो जाएंगी, तो आप लोगों की जो तैयारी होगी वो हंड्रेड परसेंट की तरफ चलेगी। Novels shortlisted for prestigious awards like the Man Booker Prize, Man Booker Prize ये लिस्ट भी वहीं आपको मिल जाएगी। टोटल कर लीजिए क्योंकि एक ना एक क्वेश्चन आपको साहित्य अकादमी से मिलेगा ही, मैन बुकर प्राइज से मिल सकता है। Personal life, currently resides in United States, distinguished professor at University of Chicago, Chicago में उन्होंने पढ़ाया है। Continue to write and is considered a leading contemporary Indian author. Ibis trilogy, इससे क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, ठीक है, ध्यान दीजिए, यहां से एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा आपका। ये हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकता, लेकिन ये है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ से आप AMITAV GHOSH के क्वेश्चन पूछेगा, यहाँ से जरूर पूछेगा। Sea of Poppies 2008, uh, set in 1938, 1938 में ये स्टोरी सेट है इसकी, before the outbreak of the first opium war, opium war से रिलेटेड है क्योंकि बैकग्राउंड में ओपियम वॉर चल रहा है इनका, ठीक है। Follow the diverse cast of characters abroad, uh, aboard a former slave ship the Ibis, uh, as it journeys from India to Mauritius. तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, शिप इबिस को याद रखना है आप लोगों को। Explores themes of colonialism, class and cultural identity. River of Smoke, River of Smoke 2011 continues the story, वही स्टोरी जो है वो आगे चल रही है, focusing on the events leading up to the first opium war, set mainly in Canton, present day Guangzhou, China, ठीक है, ये जो है इस प्लेस में सेट है। तो पूछा जा सकता है कि ये जो रिवर ऑफ स्मोक है ये कहाँ सेट है, ठीक है, तो ये स्टोरी सेट है आपकी कैंटन में। ओपियम ट्रेड की हाइट इस टाइम पे थी, मीन सबसे ज़्यादा ओपियम उस टाइम पे बेचा जा रहा था। Introduces new characters and further develops the theme of first book. अब आ जाते हैं third one, Flood of Fire 2015 concludes the trilogy. यहाँ पे ट्रायलॉजी जो है मीन्स, uh, तीन जो वर्क है उनके थ्री वर्क्स वो यहाँ पे कंक्लूड हो रहे हैं, depicting the climax of the first opium war.
Follows the fa- uh, fate of the characters from the previous books as they navigate the tumultuous events of the war. Explores the impact of imperialism and colonialism on individuals and societies. तो टोटल इंपीरियलिज्म एंड कॉलोनियलिज्म पर ही ये क्या है, आपकी पूरी स्टोरी बेस्ड है। अब चलिए नीचे चलते हैं। जो मैंने आप लोगों को कहा था कि 15 वर्क्स आप लोगों के हैं, यहाँ पे अमिताभ घोष के जो सारे वर्क्स हैं उसका शॉर्ट ट्रिक मैं बना के सारे राइटर्स का शॉर्ट ट्रिक्स बनाने की कोशिश करूँगा और आप लोगों को ग्रुप में डाल दूँगा। The circle of reason 1986, character इसमें अल्लू ईश्वरी एंड बलराम एंड रफी ज्योति, ये कैरेक्टर्स हैं इसमें, ये आप लोगों को याद करने हैं। समरी अगर हम बोलें तो ये life ऑफ अल्लू जो है, इसके अल्लू अर्जुन हीरो का नाम है एक, अल्लू अर्जुन साउथ का, तो ये उसकी स्टोरी है, मीन्स जस्ट किडिंग, बट ये उसकी स्टोरी नहीं है, बट आप लोग इस तरह से सोच सकते हैं। A young boy from rural Bengal as he navigates the complexities of life including love, politics and personal growth, ये इस चीज की स्टोरी है। दूसरा जो है द शैडो लाइंस, ये शैडो लाइंस मैंने अभी कहा था कि जब मैं पैदा हुआ था तब ये क्या हुई थी, पब्लिश हुई थी, मेरे पैदा होने की खुशी में पब्लिश हुई थी। इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। 1988 कैरेक्टर्स ट्रिडेल एंड ईला मे निक और नैरेटर इसमें आप लोग याद रखेंगे। Explores the intertwined lives of two families, अभी मैंने आपको बताया था india एंड इंग्लैंड। तो शैडो लाइंस कहाँ जाती हैं, शैडो लाइंस जाती हैं india से और इंग्लैंड तक। इस तरह से आप लोग कुछ भी अपने दिमाग में बना सकते हैं। साथ साथ जब आप लोग पढ़ रहे होते हैं ना तो कुछ अपने आप से डिस्कशन करते हुए पढ़िए, ऐसा मत पढ़िए कि बोरिंग बना के पढ़ते रहेंगे, उसे दिमाग पे बहुत ज्यादा प्रेशर आएगा और याद भी आप लोगों को नहीं रहेगा। ऐसे जैसे मैं डिस्कशन कर रहा हूँ आप लोगों के साथ में, ठीक है, ऐसे ही मेरी आदत है जब मैं किसी भी वर्ड को पढ़ रहा होता हूँ तो मैं यही कर रहा होता हूँ, उसे उसको खुद के साथ में ही डिस्कस कर रहा होता हूँ, कुछ अपनी तरफ से कुछ मैं ऐड कर रहा होता हूँ, तो उससे क्या होता है, इंटरेक्शन बढ़ता है, इंटरेक्शन बढ़ता है। देखिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ, आप लोग एक किसी आदमी से मिले और वो भी आपसे मिला, जब भाई मिलेंगे तो दोनों ही मिलेंगे, तो होगा क्या कि और आप दोनों के बीच में कोई बात नहीं हुई, आपने इसको ध्यान से देखा भी नहीं, बस आप मिले एक बार, और एक दूसरा आदमी था जिससे आप मिले, उससे आपने बात की, आपने उससे डिस्कशन किया, ठीक है, कॉन्वर्सेशन की और उसे ध्यान से देखा, तो आपको कौन सा याद रहेगा, ये लंबे टाइम तक याद रहेगा या ये लंबे टाइम तक रहेगा? ऑब्वियस सी बात है कि ये ज़्यादा लंबे टाइम तक रहेगा। अब यहीं पर एक चीज़ मैं थोड़ी सी सिचुएशन ही कर लेता हूँ, तो आपने ध्यान से तो नहीं देखा, लेकिन आप इसको, आपने डिस्कशन किया इससे, तो सिर्फ डिस्कशन भी अगर आपने किया होगा ना किसी चीज़ के साथ में या किसी आदमी के साथ में, लंबे टाइम तक वो चीज़ याद रहती है। अब एक तरीका तो ये है कि मैंने पढ़ा द शैडो लाइंस 1988 कैरेक्टर्स ये, ये, ये पढ़ा, ठीक है, लेकिन उसके बीच में मैंने, जैसे मैंने डिस्कशन किया कि इंग्लैंड और इंग्लैंड और india के बीच में शैडो लाइंस थी, और इला ने उसको देखा मई में, ठीक है, मई महीना मान सकते हो, निक के साथ में देखा। तो आपको ये शेडो लाइन वाला जो है वो लंबे टाइम तक याद रहेंगी चीज़ें को। तो आप लोगों को इसको ध्यान रखना है कि इस तरह से आप डिस्कशन करते हुए अपना पढ़िए, इंजॉय करते हुए पढ़िए, लंबे टाइम तक पढ़ लेंगे, 12-14 घंटे भी पढ़ेंगे, बोर नहीं होंगे, ठीक है। In an antique land 1992, characters Amitabh, the narrator, the village of Lataifa and Boma master ji. ये इसमें क्या है, कैरेक्टर है आप लोगों के। Summary blends historical research with personal narrative exploring the lives of people in twelfth century. ये ट्वेल्थ सेंचुरी पर क्या है, बनाई गई, बनाया गया वर्क है। इजिप्टियन विलेज, यहाँ पे इजिप्टियन विलेज, अब क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएँगे। इजिप्टियन विलेज वाला क्वेश्चन मतलब वर्क कौन सा है, तो वो है आपका एंटीक लैंड। एंटीक मीन्स होता ही क्या है, पुराना है। Hope you know this. The Calcutta chromosome 1995, uh, इसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो है अंत, मुरुगन, पीडीटी आचार्य, सरस्वती, लालमोहन गांगुली। A blend of science fiction, अब ये science फिक्शन आप लोगों को पता होना चाहिए, हिस्टोरिकल फिक्शन है। Intertwine the stories of nineteen century British medical researcher and twenty first century computer programmer. Next work the Glass Palace 2000, character Rajkumar, Dolly Arjun, Uma Saya Johan and summary जो है वो है आपकी spans century of Asian history, focusing on the lives of characters from Burma, India and Malaysia and exploring the impact of colonialism and war on their lives. The Hungry Tide 2004, uh, Pia, Kanai, Fakir, Moina, Nirmal. अगर इतने वर्क्स का आप एक बार करके देखेंगे कि ढूंढेंगे और चीज़ों को सेट करने की कोशिश करेंगे तो बड़ा टफ वर्क है ये, ठीक है। तो अगर आप लोगों को इस तरह से अरेंज करके सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा तो बड़ी मेहनत से, जितनी मेहनत से नोट्स बनाए हैं आप उतनी मेहनत से उसे पढ़िए भी, आप लोगों को डेफिनेटली इसमें success मिलेगी। सेट इन सुंदरबंस, तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो भी वर्क मैंने लिखा है कि ये सेट कहाँ हुआ है, इस क्योंकि इसी तरह से पूछ लेता है क्वेश्चन कि कहाँ पे ये सेट होगा, ठीक है। तो ये सुंदरबन में है। Characters navigate the complex ecosystem of mangrove forest. Mangrove forest के बारे में कौन सा वर्क है, तो यही वाला वर्क है। सी ऑफ पॉपीज 2008, इसमें दीति जाजे, नील, पॉलेट एंड आफत। And summary, the first book of the Abyss trilogy, ये सी ऑफ पॉपीज के बारे में हम ऊपर पढ़ चुके हैं। Set in nineteen century against the backdrop of opium war. Opium war के बारे में ये स्टोरी है आपकी। रिवर ऑफ स्मोक 2011, इसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो हैं Behram Modi, Robin Chinnery and Shirin Modi, Seth Behram Kesari Singh. The second book in the Abyss trilogy set in nineteen century, Canton. यह भी मैंने बताया था आपको, गुआंगझाओ जो है चाइना में है, चाइना वहाँ ये सेट है in China during the opium trade, focusing on the lives of various characters involved in the trade. आगे चलते हैं, flood of fire 2015 characters Diti, Sherin Modi, Neel, Behran Modi. We we have already done I think this one. The great derangement, ये क्लाइमेट चेंज पर आप लोगों का ये वर्क है, नॉन फिक्शन है, explores the impact of climate change on human societies and challenges of addressing global shadow lines. Shadow lines को हम लोगों ने ऑलरेडी देखा है। एक्चुअली कुछ चीज़ें जल्दबाजी में रिपीटिशन हो गया है, लेकिन फिर भी अगर आप इनके टेन वर्क्स भी कर लेते हैं, अगर फिफ्टीन ना भी करें आप टेन भी करते हैं तो भी आप लोगों को इसमें काफ़ी बेनिफिट होगा। टेन वर्क्स भी बहुत होते हैं, क्योंकि आप लोगों पर अगर पूरे काउंट करें हम तो थर्टी फोर्टी राइटर्स हैं तो फोर हंड्रेड वर्क्स हो जाएँगे। फोर हंड्रेड वर्क्स की डिटेल अगर आप लोग याद भी रख लेते हैं तो बहुत ही अच्छा है। Chronicles of turmoil of our times 2005 में समरी या कलेक्शन ऑफ एसेज, ये कलेक्शन ऑफ एसेज है, तो इसमें आप लोगों को क्या है कैरेक्टर्स नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, the Imam and the Indian, Alauddin Khilji, Raja Raj Chola, Aditya one and Malik Kafur. ये अगर आप लोगों ने history पढ़ी होगी तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें आपको रिलेट कर पाओगे। ये एक हिस्टोरिकल नॉवेल है, तो क्वेश्चन इसी तरह से आएगा, हिस्टोरिकल नॉवेल कौन सी है, तो ये आप लोगों को याद रहना चाहिए। Dancing in Cambodia and other essays 1998, summary, a collection of essays that cover a wide range of topics including travel, literature, politics and culture, showcasing Ghosh's diverse interests and insights. 15 जो है Nutmeg's Curse, Parables for the Planet in Crisis, 2021 में उनका ये वर्क है, means the latest work by the writer. Summary, a collection of uh, collection of essays and uh, reflections on environmental issues, impact of human activities on planet, offering thought-provoking insight into the current ecological crisis. So ecological मतलब ये आपका environment पर based essays का collection है जो कि आप लोगों को याद रखना है। टेन इंपॉर्टेंट कोट्स देख लेते हैं। The past is always with us for it feeds the present, ये आपका शेडो लाइन से ये कोटेशन है। The glass palace was gone, तो इससे आप लोगों को पता ही चल जाएगा कि वर्क कौन सा है। द ग्लास पैलेस से हमने ऊपर देखा, but it had been replaced by another no less fragile, the memory of a fragile thing. The Bengali is to be caught in the crossfire, ये हंग्री टाइड में है। द रिवर ऑफ स्मोक, ये आप लोगों को पता चल जाएगा ये इसी वर्क का है। Steamed past and hull like a torrent of rain falling from burst cloud, tossing the ship from side to side.
Sea of poppies a vast tide of soul, तो ये कोटेशन किसने कही है? तो AMITAV GHOSH ने कही है, ये आप लोगों को याद रहेगा, ठीक है। इस तरह से आ जाएगा, sea of poppies a vast tide of soul किसकी कोटेशन है, ठीक है, किसने ये बात लिखी है अपने वर्क में। The past presses so hard on the present that the present has little time to attend the future. Shadow lines, memories are like wolves, you can't lock them away and hope they leave you alone. Hungry tides. The every empire, however, tells itself and the world that is unlike all other empires. Ibis trilogy का है। The tide had turned, but the flood waters had not yet abated. Flood of fire से ये लाइन ली गई है। The world is what it is. Men who are nothing, who allow themselves to become nothing, have no place in it. Sea of poppies. So hopefully कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा ये लेसन और आप लोगों को चीज़ें समझ में भी आई होंगी और आप लोग इसे ज़रूर कीजिए। और, अ, जितनी चीज़ें बताई गई हैं, जितना पार्ट में डिवाइड किया गया है किसी लेसन को, और कुछ चीज़ें, अ, आप लोगों को क्या करना है कि एटलीस्ट सबसे पहले आप लोगों को हेडिंग्स से गो थ्रू हो जाना है। जब एक बार हेडिंग्स से गो थ्रू हो गए तो उसके बीच के इन्फॉर्मेशन आप खुद से, आ, देखिए, सीधा सा आप लोगों को एक फार्मूला यूज करना है। जब आप राइटर को यूज करें, राइटर की जितनी हेडिंग्स मैंने आप लोगों को दी हैं, आप लोगों को राइटर की हेडिंग्स जैसे कि, आ, life हो गया, नोटेबल वर्क्स हो गया, कोटेशंस हो गई, बाकी चीज़ें हो गई, वो आपके फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए। फिर अपने आप से क्वेश्चन कीजिए कि मुझे इसमें से क्या चीज़ याद है और क्या चीज़ नहीं याद है। जो चीज़ नहीं याद हो रही है उसके कार्ड्स बनाइए, कार्ड से प्रैक्टिस कीजिए, डेफिनेटली याद हो जाएँगी चीज़ें। और अपने आप से चीज़ों को डिस्कशन करिए। आप, अ, ब्रेन में उन चीज़ों को रखिए। आप नहाने जाते हैं, सपोज कीजिए नहाने में 15 मिनट्स तो लगते ही हैं, अपना 15 मिनट सेव कीजिए। उस 15 मिनट पे नहाते नहाते अपने साथ एक, अ, अ, कोई लिटरेरी टर्म ही डिस्कस कर लीजिए या अपने साथ कोई राइटर डिस्कस कर लीजिए। इस तरह से अगर आप पढ़ेंगे ना तो आपके डेली के 15 वर्क, 15 मिनट जो आप, अ, you know, bathroom में, अ, वेस्ट कर रहे थे वो भी आप लोगों का ऐड हो जाएगा। मीन्स आप ब्रश कर रहे हैं, आप नहा रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं, तो आपका हाफ एन आवर, एक दिन का आधा घंटा आप बचा सकते हैं। 30 डेज में 15 आवर्स बच जाएँगे। और अगर आपने डिस्कशन किया है तो 30 डेज 30 टॉपिक्स, तो 30 टॉपिक्स बहुत होते हैं 2 महीने में। 60 टॉपिक्स, 60 टॉपिक्स आप अपने आप से उस टाइम को मैनेज कर सकते हैं। तो होपफुली कि आप लोगों को चीज़ें पसंद आई होगी। अगर कोई भी आपका सजेशन है कि इस ये चीज़ भी ऐड होनी चाहिए, आ, किसी वर्क में, तो मैं डेफिनेटली उसे आपको ऐड करके दूँगा। आपको इधर-उधर ढूँढने की ज़रूरत नहीं है। आप मुझे सजेस्ट कीजिए कि ये चीज़ हमें चाहिए, मैं आपको वो प्रोवाइड करवाऊँगा ग्रुप में डेफिनेटली, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, all the best.